हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पर आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। डियर, आज का जो वीडियो है आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स पे है, उनके दिल और दिमाग में क्या चल रहा है, क्या प्लानिंग कर रहे हैं और क्या आपके लिए वो सोच रहे हैं, क्या उनके दिल और दिमाग में आपके लिए कैसी एनर्जी पॉजिटिव है, निगेटिव है। तो चलिए आगे देखती हूँ आपके पार्टनर आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या चल रहा है उनके दिल और दिमाग में। डियर, ये ऑल साइन के लिए male, female, married and married सबके लिए है। साइन बता देती हूँ, earth sign, fire sign, water sign, air sign. तो डियर, ये कलेक्टिव रीडिंग है, ये पर्सनल रीडिंग नहीं है। पर्सनल रीडिंग लेना हो डियर तो मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे ईमेल आईडी होते हैं, आप डायरेक्ट मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए। अगर मेरे सेशन के चार्ज आपको मालूम करना है, आप डिटेल्स जान सकते हो। वन वीक के लिए मैंने टू क्वेश्चंस के लिए मैंने अलग से चार्जेस रखे हैं, आप उनकी भी जानकारी ले सकते हो। अगर आप इच्छुक हो तो आप मुझसे सेशन ले सकते हो डियर, ठीक है। और डियर, ये all sign male, female, married सबके लिए है, ये कलेक्टिव रीडिंग है, ठीक है। और डियर, आपको मैं बता देती हूँ, साइन भी सेजिटेरियस है, कैप्रिकॉर्न है, पाइसेस है, टॉरस है, लियो है, Sagittarius, Virgo, Libra, Leo, Taurus, Cancer, Scorpio, Libra, Virgo बहुत ही स्ट्रांग दिख रहे हैं बाबू। चलिए, तो आप पॉजिटिव रहे। डियर, आज का जो वीडियो आपके पार्टनर की करंट एनर्जी पर है, वो क्या आपके लिए सोच रहे, क्या उनके आगे की प्लानिंग है। तो चलिए डियर, आपके पार्टनर शुरू में ही दिख रहा है डियर कि वो बहुत परेशान और हड़बड़ मूड में है, वो बहुत डीपली थिंकिंग कर रहे हैं और असमंजस में है, कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है, ठीक है। कुछ उनके लाइफ में परेशानियां हैं, स्ट्रगल है और वो इस वक्त आपसे ना मिलकर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन भी हो सकता है। उनके अंदर गिल्ट भी हो रहा है, दर्द भी हो रहा है। अगर आपसे वो बात नहीं कर रहे हैं, कांटेक्ट नहीं हो रहा है, तो वो खुश नहीं है, क्योंकि वो दो, दो उनके रास्ते हैं और दो रास्ते में वो जगल कर रहे हैं। कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है, लेकिन यहाँ पे खुद को कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन वो सो नहीं पा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे उनके दिल और दिमाग में बहुत सवाल, बहुत क्वेश्चन, बहुत आंसर चल रहा है कि क्या करूँ, कैसे करूँ, डिसीजन ले नहीं पा रहे हैं आपके पार्टनर, लेकिन आपसे मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं और आपसे ही शादी करना चाहते हैं। डियर, हो सकता है नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, आपके पार्टनर आपके लाइफ में ऑन ऑफ करते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं देख रही हूँ थर्ड पार्टी सिचुएशन कुछ भी हो सकता है, फाइनेंस अच्छी नहीं हो सकती है, कार्मिक से डील कर रहे हैं, पेरेंट्स यहाँ स्ट्रांग दिख रहे हैं, तो पेरेंट्स जो हैं वो बिल्कुल तैयार नहीं हो रहे हैं और आपके पार्टनर अपने पेरेंट्स से डरते भी हैं सोसाइटी समाज को लेकर कि मैं अपने पेरेंट्स का दिल कैसे दुखाऊं, आपको कैसे दुखाऊं, मैं क्या करूं, आपको उन्होंने दिल दिया है और उनके पेरेंट्स ने उन्हें जन्म दिया, इसको लेकर ये बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर कंफ्यूज है, सोच रहे हैं। लेकिन तनाव इनके दिल और दिमाग में बढ़ता जा रहा है। ये डीपली ओवर थिंकिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो डियर, प्यार बहुत है, आपके साथ घर फैमिली देखते हैं, ये बहुत कोशिश करते हैं अपने पेरेंट्स से बात करना, मनाना। कुछ के पेरेंट्स जानते हैं जिससे आपसे बिल्कुल आपके पेरेंट पार्टनर के पेरेंट्स बिल्कुल नहीं मान रहे बाबू, ठीक है? तो देखिए, हर सिचुएशन देखा जाए तो आपके पर्सन बहुत ही परेशान मुझे दिख रहे हैं, ठीक है? अगर आपके पार्टनर मैरिड हैं, आप मैरिड हो तो लीगल इशू बहुत ही स्ट्रांग मुझे दिख रहा है बाबू, ठीक है? लेकिन थोड़ा वेटिंग एनर्जी है, जिससे वो बहुत हेडक में है, बहुत परेशान में है, क्योंकि ये इनके लिए फैमिली भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सोसाइटी, फैमिली ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिससे वो कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा डीपली सोच रहे हैं। काम पर फोकस करते हैं, काम में मन नहीं लग रहा है, कंफ्यूजन उनके दिल और दिमाग में है, बहुत मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपके पार्टनर की सब कुछ ठीक हो और सब कुछ क्लियर हो। डियर, आपके लिए मैनिफेस्ट करें क्योंकि आपको भी जस्टिस देना है, आपके साथ भी देखते हैं। तो मैं यहाँ देख रही हूँ डियर कि कुछ के पार्टनर दो रास्ते में जगल कर रहे हैं, ठीक है? हो सकता है उनके लाइफ में दो चॉइस हो, ठीक है? लेकिन ये स्ट्रांग मैं देख रही हूँ, ये दो चॉइस है, कुछ के पार्टनर दो रास्ते में जगल करते हुए भी दोनों को लेकर चलना चाहते हैं, ठीक है? आपको भी और दूसरे को भी, ठीक है? आप दोनों को लेकर चलना चाहते हैं, मैनेज करके चलना चाहते हैं कि सब कुछ ठीक हो और वह खुश रहें, दोनों को खुश कर कर, आपको भी और दूसरे को भी, समझ गए आप? दूसरे पार्टी को भी वो खुश करे। ये कुछ लोग के लिए है क्योंकि ये उसे भी नहीं छोड़ पा रहे हैं, उससे भी दूर नहीं जा पा रहे हैं, ऐसी भी ले, ऐसी भी एनर्जी। लेकिन क्या है ना, बर्डन प्रेशर इसी वजह से इनके लाइफ में बढ़ चुकी है। चिड़चिड़ापन, गुस्सा ऐसे है आपके पार्टनर की एनर्जी। हो सकता है डियर कि आप लोग में कास्ट इश्यू हो, रिलीजन अलग हो, लॉन्ग डिस्टेंस हो, तो इस वजह से कुछ ना कुछ आपके लाइफ में भी, लव लाइफ में रुकावटें भी आ रही है, ठीक है। लेकिन कुछ लोग को मैं देख रही हूँ, कुछ लोग को मैं देख रही हूँ कि आप लोगों में ग्रोथ बहुत ज्यादा आ रहा है। अब धीरे धीरे आप स्पिरिचुअल होते जा रहे हो, विश्वास कर रहे हो, अब सेल्फ लव की ओर कदम उठा रहे हो, तो डियर बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप पर आपके पार्टनर नजर रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आप अगर अपने आप को सेल्फ लव करना शुरू किए हो और आपने ही ब्लॉक किया है, आपने बात बंद कर, बंद किया है, तो आपके पार्टनर आपको लेकर बेचैन है। वो आपके लेकर किसी से गाइडेंस ले रहे हैं कि आप अपने लाइफ में कहाँ बिजी हो, आगे ग्रो कर रहे हो, अपने आप को कैसे बैलेंस किया है, क्या बात है, अपने लाइफ में आप आगे ग्रो कर रहे हो, तो ये आप पर फोकस रख रहे हैं, चेस कर रहे हैं। यहाँ इनको डर बहुत ज्यादा हो गया, स्ट्रांग है यहाँ पे डर कि आपको वो खो ना दे, क्योंकि आपने अपने माइंड में सब कुछ बना लिया है।
तो आपने मन बना लिया है कि बस बहुत हो गया, मुझे कुछ करना है। तो बहुत स्ट्रांग मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर बहुत ज़्यादा डर गए हैं, आप किसी से गाइडेंस ले रहे हैं कि आप आगे कहाँ बढ़ रहे हो, आप कहाँ फोकस हो, आप किसके साथ इंगेज हो। एक डर, एक खौफ हो गया है आपके पार्टनर के दिमाग में। आपको खोना नहीं चाहते हैं डियर। बहुत ज़्यादा प्रेयर प्रार्थना कर रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो और दोनों को लेकर चले। ये कुछ व्यूवर्स के लिए हो सकता है, उनके पार्टनर की ऐसी एनर्जी है। कुछ लोग लीगल इश्यू से गुजर रहे हैं, बहुत ही स्ट्रांग दिख रहा है, जिससे उनके लाइफ में उथल पुथल है और बहुत ही मतलब बहुत ही उन्हें एक लाइफ में ऐसा समय आ गया है कि वो चारों दिशाओं से वो घिर चुके हैं। लेकिन ये कुछ वक्त के बाद इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो ईगो भी इनका कम होता दिख रहा है डियर, लेकिन ईगो कभी भी इनका बढ़ सकता है। ईगो अभी दर्द पेट में तो ईगो थोड़ा कम रहा है, लेकिन आ, आने आगे जाकर डियर ये ईगो बढ़ेगा और आक्रोश गुस्सा आपके पार्टनर को बढ़ेगा, क्योंकि ये लीगल इश्यू से गुजर रहे हैं तो थोड़ी सी परेशानियां मुझे दिख रही है, ठीक है। कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है, पेरेंट्स इशू बहुत ज्यादा है, चीर चीर करना, झगड़े करना, मन मुटाव, तनाव, सो नहीं पाना, पेरेंट्स को नहीं मना पाना, ये अंदर ही अंदर ये टूट रहे हैं, लेकिन किसी हाल में आपको वो खोना नहीं चाहते हैं डियर। और डियर मैं यहाँ जो देख रही हूँ, आप अभी यही सोच रहे हो ना डियर मेरे व्यूवर्स, आप अभी सोच रहे हो कि आपका सब कुछ कैसे ठीक हो, कैसे बैलेंस में आए और आपके पार्टनर जल्दी से आपके लाइफ में आए, क्योंकि आप टाइम से सब कुछ पाना चाहते हो, आप इंतजार भी कर रहे हो, हर चीज के लिए आप कर रहे हो। ऐसा नहीं है फाइनेंस, करियर, अपने पार्टनर करियर को लेकर बहुत ज्यादा आप डीपली सोच रहे हो। अब फोकस भी आप करने वाले हो, फाइनेंशियली आप और स्ट्रांग होना चाहते हो। कुछ परेशानियां मेरे व्यूवर्स के लाइफ में हैं, ठीक है। हो सकता है कि आप लोग सिंगल मदर और फादर भी हो, ठीक है। आप अपने बच्चे को लेकर बहुत ज्यादा क्लोज हो। अगर आप मेल भी हो तो आप अपने बच्चे को दूर नहीं अपने से जाने देना चाहते हो। अगर फीमेल हो आप अपने बच्चे को अपने लाइफ में लाना चाहते हो। अगर आपके पार्टनर हस्बैंड वाइफ हो, दोनों में दूरियां हैं, तो आप बच्चे अपनी फैमिली को लेकर आप शुरुआत करना चाहते हो, बहुत प्रेयर प्रार्थना कर रहे हो, लेकिन थर्ड पार्टी कोई है जो बीच में खड़ी है, ठीक है। पॉजिटिव सोच रहे हो आप, कुछ ना कुछ पॉजिटिव सोचते हो, लेकिन फिर जाकर आपकी थोड़ी सी एनर्जी डाउन होने लगती है, ठीक है। करियर फाइनेंस को लेकर बहुत आप कोशिश भी कर रहे हो और अच्छा ग्रो करना चाहते हो, लेकिन पार्टनर की एनर्जी देकर कभी ना कभी आप बहुत ज्यादा टूट जाते हो कि क्या मेरे साथ उन्होंने किया, आपके पार्टनर ने। कभी-कभी आपका विश्वास टूटता भी है और अपना विल पावर आप बढ़ाते हो, ठीक है। अपना विल पावर बढ़ाते हो कि जो है जैसे भी है जहां भी है वो मेरे हैं, मेरे पार्टनर है, आज नहीं तो कल वो मेरे पास ही आएंगे। मेरे व्यूवर्स की एनर्जी है, आप बहुत मैनिफेस्ट प्रेयर प्रार्थना कर रहे हो तो आपको पॉजिटिव ही रहना है। आपकी सोच बहुत ही अच्छी है और बहुत ही पॉजिटिव है और यही एनर्जी आपको सब कुछ देगी। थोड़ा सा पेशेंस और धैर्य रखिए बाबू।
सारे डिजायर पूरी होने वाली है फ्यूचर में, ऐसा मैं देख पा रही हूँ। बस आपको पॉजिटिव रहना है। आप प्रयास कर रहे हो, हर कोशिश कर रहे हो निगेटिविटी को let go करना, दूर करना, लेकिन आप मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो, बैलेंस करते हुए दिख रहे हो, अपनी पावर को बढ़ा रहे हो, निगेटिविटी को खत्म करना चाहते हो और उसको भी कोशिश कर रहे हो। आप चाह रहे हो कि आपके लाइफ में सारी खुशियां फिर से आ जाए, आपके पार्टनर फाइनेंस करिए, अच्छी लाइफ हो आपके पार्टनर के साथ। आप मेहनत भी करना आप शुरू करने वाले हो, ऐसी एनर्जी है। आप भी किसी से गाइडेंस लेते हुए दिखाई दे रहे हो, क्योंकि आप किसी हाल में भी अपने पार्टनर को लेकर आपने पार्टनर को बहुत जल्दी अपने लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाहते हो। अब आप स्ट्रगल उतना नहीं करना चाहते हो, कुछ भी हो सब कुछ ठीक हो, आप सफलता की सीढ़ी चढ़ने वाले हो, बट आप थोड़ी सी आपके लाइफ में स्ट्रगल है, कर, कर, कर्मा आपको क्लियर थोड़ा करना है बाबू, आपके पार्टनर भी करेंगे। कुछ लोग अवेकनिंग से गुजर रहे हैं तो आपके पार्टनर आने वाले टाइम में अवेकनिंग से गुजरेंगे। डिवाइन आपके साथ है, क्योंकि परिवर्तन मुझे दिख रहा है आप लोग के लाइफ में। थोड़ा पेशेंस रखिए, आने वाले टाइम में आपके लाइफ में परिवर्तन दिख रहा है। और आपके पार्टनर देखिए सिचुएशन में बहुत ज्यादा स्टक है, परेशान है बाबू, लेकिन ऐसा नहीं कि प्यार नहीं करें, इमोशंस बहुत हाई है और आपके पास आना चाहते हैं और आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। बहुत लोग को कॉल मैसेज रिसीव हो सकता है, लेकिन गुस्सा अपना मत उतार, उतारना बाबू, क्योंकि ये जहां गुस्सा उतारोगे तो फिर वो बहुत दिन के लिए गायब होंगे, ठीक है। ऐसी भी एनर्जी है, ठीक है। बस आप मैनिफेस्ट करो और देखिए बैलेंस रखना बहुत जरूरी है, विश्वास रखना बहुत जरूरी है। तो आपको बैलेंस रखना, विश्वास करना है, क्योंकि आप उनके दिल और दिमाग से नहीं निकल पा रहे हो, तो आपको मिस करते हुए दिखाई देने हैं। लॉन्ग डिस्टेंस मुझे दिख रहा है, हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस ये भी हो सकता है बाबू, मेंटली ना हो, फिजिकली हो सकता है, सिटी अलग हो सकता है, ठीक है। कुछ लोग, आप लोग ऑफिस में काम करते थे, कभी आपको ट्रैवल में आपको मिले हो या फिर ऑनलाइन आपको मिले हो, फेसबुक इंस्टाग्राम पे कहीं से आपके पार्टनर आपको मिले हो। कुछ लोग विदेश में फॉरेन में रहते हैं जिससे आपसे कांटेक्ट नहीं हो पा रही है, तो मैं यहाँ बोल दूं, हो सकता है यहाँ पे आपके पार्टनर कहीं बिजी हों, ठीक है। अगर आपके पार्टनर विदेश में रह रहे हैं, फॉरेन कंट्री में लग-, रह रहे हैं, तो हो सकता है अपने लाइफ में यहाँ थोड़ा बिजी हैं आपके पार्टनर डियर, ठीक है। तो कुछ ना कुछ आपको लेकर वो सोच रहे हैं, लेकिन आपको क्लियर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनके दिमाग में भी बहुत सवाल जवाब है आपको लेकर, रिश्ते को लेकर, और कुछ सोच रहे हैं डियर, ठीक है। तो ओवर थिंकिंग करते हुए आपके पार्टनर दिखाई दे रहे हैं, स्पाई बहुत ज्यादा कर रहे हैं, आप आपको लेकर गाइडेंस भी लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। मेरे कुछ व्यूवर्स भी गाइडेंस ले रहे हैं अपने पार्टनर को लेकर। थर्ड पार्टी है जो मान नहीं रही है आप दोनों को एक होने में, लेकिन वो जीत पे बैठे हुए हैं, किसी का दिल नहीं दुखाना चाहते हैं, सब कुछ मैनेज करने को वो लगे हुए हैं। लेकिन यहाँ पे मुझे एक स्ट्रांग दिख रही है बाबू कि एक कुछ के पार्टनर दोनों रास्ते में जगल, एक दो रास्ते में जगल कर रहे हैं, लेकिन दोनों को लेकर अभी चलना चाहते हैं, मैनेज करके चलना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पीस नहीं मिल रही है। कुछ लोग तीसरा जो है उनको छोड़ना नहीं चाहते हैं और आपको भी छोड़ना नहीं चाहते हैं। और इसी कंफ्यूजन में वो अटके हुए ये कुछ के पार्टनर हैं कि अगर वो किसी के साथ हैं तो उनको भी नहीं छोड़ना चाहते और आपको भी नहीं छोड़ना चाहते हैं, दोनों को लेकर चलना चाहते हैं। तो डियर देख लीजिए, यहाँ पे मैं बोलूँ कि आपको सेल्फ लव करने की ज़रूरत है, खुद की कदर करने की ज़रूरत है, आपको अपना आत्मसम्मान बढ़ाने की ज़रूरत है। यहाँ पे आपको सोच समझकर कदम बढ़ाना है, क्योंकि ऐसा लाइफ नहीं होता है, ठीक है? क्योंकि ऐसा होने से क्या होगा, लाइफ बिल्कुल बर्बाद हो जाती है बाबू। आप मैनेज करते रहो, रहते हो और अपने लिए लाइफ नहीं जीते हो। सिर्फ़ अगर पार्टनर स्वार्थ के लिए आते हैं कि दोनों हाथ में लड्डू हो तो ऐसा नहीं होता बाबू। हर हर ती, तीन तीन अगर बीच में है, आप, आपके पार्टनर और तीसरा कोई है तो तीनों की लाइफ बर्बाद होती है। सबसे बड़ा लाइफ बुरा हमारे व्यूवर्स की होती है। तो प्लीज़ आप अपना लाइफ को ना बर्बाद लें, करें और सही डिसीज़न लें, मैनिफेस्ट करें, जो भी हो आपके हित में हो और आपको जस्टिस मिले। डिवाइन एंजल्स आपके साथ हैं, कृष्ण शिव शक्ति आपके साथ है, तो आप जस्टिस मांगो, इनर वर्क करो, मैनिफेस्ट करो, सब कुछ ठीक होगा। क्योंकि कमिटमेंट देना चाहते हैं, कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है, डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए डियर, तो ये थी आपके पार्टनर की करेंट फीलिंग्स। तो आपको प्यार बहुत करते हैं, मिस कर रहे हैं, हर्मिट मूड में है, डिप्रेशन टेंशन बहुत ज्यादा है, एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपसे बहुत ज्यादा प्यार भी करते हैं और डिसीजन लेने में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, लेकिन आपसे प्यार करते हैं। कुछ लोगों को कॉल मैसेज रिसीव होता है तो बहुत मैनेज करके बात करना है बाबू, क्योंकि आप प्यार दोगे तभी वो आपको प्यार देंगे। झगड़े लड़ाई करोगे तो वो भी आपसे दूर जाएँगे, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल मिरर होता है। अगर आपके काउंटर पार्ट है, सोलमेट जर्नी में हो, तो यहाँ मिरर होता है, ठीक है। इसलिए सोच समझ कर कदम उठाओ। अगर मुझसे हीलिंग गाइडेंस लेनी हो, चक्रास बैलेंस कराना हो, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाना हो, आगे आप लाइफ में आपको कैसे बढ़ना है, तो आप मुझसे पर्सनल सेशन ले सकते हो। आपका इंट्यूशन पावर बढ़ाना है तो आप मुझसे पर्सनल सेशन ले सकते हो। मेरे ईमेल आईडी पे आप कांटेक्ट कीजिए बाबू, ठीक है। बस आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और आगे अपने ग्रोथ बढ़ाइए, ठीक है। सेल्फ लव बहुत ही इंपॉर्टेंट लग रहा है आज की एनर्जी में बाबू, तो अपने ऊपर काम कीजिए और अपना हेल्थ का ध्यान दीजिए, खाने पीने का ध्यान दीजिए, ठीक है। तो चलिए डियर, ये थी आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें डियर, बेल आइकन जरूर दबाएं। So God bless you and thank you.